Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बिहार सचिवालय का सेट नंबर टू, जो कि हमारा वॉल्यूम थ्री चल रहा है। अगर आपने इससे पहले के बाकी के वीडियोस को नहीं देखा है तो नीचे मैंने प्लेलिस्ट की लिंक और मास्टर वीडियो की लिंक दे रखी है, आप डायरेक्ट जा कर के वीडियो को देख सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए सारी वीडियो को एक साथ देखने के लिए। तो इस वीडियो में आपको 50 एमसीक्यू देखने को मिलेगा, जो कि बिल्कुल एग्जाम्स के पैटर्न पे, तो एंड तक बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है कि किस अभिक्रिया द्वारा पौधे में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है? बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है और वो जो अभिक्रिया है वो हम कहेंगे विसरण। विसरण यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा, सी को टिक करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि विसरण के कारण और दो अन्य इंपॉर्टेंट जो है आप उसको याद रखिएगा कि पौधों में जो वाष्पोत्सर्जन होता है यानी कि जो ट्रांसपिरेशन होता है, ट्रांसपिरेशन की क्रिया भी विसरण के द्वारा ही होता है। और साथ ही साथ एक और चीज़ याद रखेंगे कि जड़ों में यानी कि जो जड़ों द्वारा जल का अवशोषण किया जाता है वो भी विसरण के माध्यम, विसरण के कारण ही होता है, विसरण की क्रिया के कारण ही होता है। तो सी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। सेकेंड क्वेश्चन है कि डेवलपमेंट इज फ्रीडम के लेखक कौन है? डेवलपमेंट इज फ्रीडम के लेखक कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अमर्त्य सेन। ठीक है, अमर्त्य सेन यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर बन जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक द्वारा, मतलब लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत के गवर्नर जनरल किस चार्टर एक्ट के द्वारा बने थे? तो जैसे कि हम जानते हैं सबसे पहले 1773 का जो एक्ट था, 1773 के एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बनाया गया। जब 1833 का चार्टर एक्ट आया तो उसके अकॉर्डिंग कहा गया कि बंगाल का जो गवर्नर जनरल होगा वो भारत का गवर्नर जनरल बन चुके थे। तो उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो पहले भारत के गवर्नर जनरल के रूप में लॉर्ड विलियम बेंटिंक बने। तो कौन सा एक्ट था? चार्टर एक्ट 1833। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ छियानवे का अधिवेशन निम्नलिखित में से किसके लिए विख्यात है? किसके लिए विख्यात है, प्रसिद्ध है? प्रसिद्ध का कारण क्या? अठारह सौ छियानवे। तो अठारह सौ छियानवे का पहला जो अधिवेशन था इसमें पहली बार राष्ट्रीय गीत को गाया गया था, पहली बार राष्ट्रीय गीत को गाया गया था। ऑप्शन हम यहाँ पे बी को टिक करेंगे। ठीक है, और अगर आपसे पूछा जाए कि इस अधिवेशन की अध्यक्षता कौन कर रहे थे तो रहीमतुल्ला सयानी जी कर रहे थे। और ये अधिवेशन कहाँ पर हुआ था? तो कलकत्ता में हुआ था। ठीक है, कलकत्ता में हुआ था, ये याद रखेंगे। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है स्वदेशी बंधन। ठीक है, स्वदेशी बंधन, बंधन होना चाहिए यहाँ पे, स्वदेशी बंधन की स्थापना किसने की थी?
तो इसकी स्थापना की गई थी अश्विनी कुमार दत्त के द्वारा, अश्विनी कुमार दत्त। और इसका उद्देश्य था स्वदेशी उत्पादों के इस्तेमाल में वृद्धि करना और विदेशी उत्पादों का बहिष्कार करना, इसका मेन उद्देश्य था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि पंचायती राज्य के चुनाव में खड़े होने के लिए एक व्यक्ति की आयु होनी चाहिए, या फिर कह सकते हैं कि न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 21 वर्ष। ठीक है, 21 वर्ष यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर बन जाता है। संविधान प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? तो 9 दिसंबर को सबसे पहला अधिवेशन हुआ, 11 दिसंबर को दूसरा अधिवेशन, और तीसरा जो मतलब बैठक की बात कर रहे हैं, तीसरा बैठक हुआ था 13 दिसंबर को। ठीक है, 13 दिसंबर को जब बैठक हुई तो इसमें जवाहरलाल नेहरू ने संविधान के समक्ष यानी कि प्रस समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रारूप रखा था और इसको स्वीकृति मिली थी कब? 22 जनवरी, 22 जनवरी 1947 को स्वीकृति मिली थी। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, तीनों डेट इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे पहला और ये दूसरा दोनों डेट याद रखेंगे। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर एट है कि टिटिकाका झील किस महाद्वीप पर स्थित है? टिटिकाका झील जो है किस महाद्वीप पर स्थित है? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी को टिक करेंगे, दक्षिण अमेरिका में स्थित है टिटिकाका झील, जिसे हनीमून लेक के नाम से भी जाना जाता है। और दक्षिण अमेरिका का प्रवेश द्वार के नाम से किसे जानते हैं? वेनेजुएला। ठीक है, वेनेजुएला, ये ध्यान रखिएगा। वेनेजुएला की राजधानी क्या होता है? कराकस। राज, सॉरी, देश और राजधानी के साथ साथ मुद्रा वाले जो वीडियो है मैंने प्रोवाइड करा दिया, आप उसको देख लीजिएगा। किस पुस्तक को बंगाली देशभक्ति की बाइबल कहा जाता है? बंगाली देशभक्ति की बाइबल कहा जाता है, बताइए वो पुस्तक कौन सा है? आनंद मठ यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, आनंद मठ ऑप्शन ए को टिक करेंगे। बंकिम चंद्र चटर्जी इसके रचयिता थे। 1922 में निम्नलिखित में से किसके द्वारा उद्गार व्यक्त किया गया था कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा? भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा, तो सी करेक्ट आंसर है महात्मा गांधी जी। ठीक है, महात्मा गांधी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। और 1922 इसलिए भी जो कि प्रसिद्ध है क्योंकि चौरी चौरा कांड को स्थगित किया गया था 1922 में ही। सागा दावा किस राज्य का त्यौहार है? सागा दावा मैंने बताया था कि ये बौद्धों का एक त्यौहार होता है, बौद्ध धर्म का, और ये जो मनाया जाता है सिक्किम में मनाया जाता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए सिक्किम। शोर मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? शोर टेम्पल किस राज्य में स्थित है? तो ये पड़ता है तमिलनाडु। तमिलनाडु करेक्ट होगा, शोर टेम्पल तमिलनाडु ऑप्शन बी। देव समाज का संस्थापक किसे माना जाता है? नाम में ही क्लियर होगा, देव यानी शिव एक देव थे। ठीक है, शिव तो यानी कि शिव नारायण अग्निहोत्री, यहाँ पे सी को टिक करेंगे, देव समाज, राइट। आगे बढ़ते हैं, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? कृष्णा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है बताइए।
कृष्णा नदी महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से निकलती है, महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से निकलती है, यहाँ पे डी बिल्कुल करेक्ट होगा। और ये पूरब की दिशा में बहते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर के, मतलब डेल्टा बनाते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिरती है। क्वेश्चन नंबर 15 की भारत के संविधान का भाग तीन संबंध है किससे? भारत के संविधान का भाग तीन किससे संबंधित है? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? भाग तीन का संबंध हो जाता है मूल अधिकारों से। मूल अधिकारों से जो कि कहाँ से ग्रहण किया गया? यूएसए के संविधान से इसको ग्रहण किया गया। और वर्तमान में भारतीयों को कितने मूल अधिकार दिए गए? तो टोटल छः अधिकार दिए गए, क्योंकि सातवां अधिकार तो 1978 में हटा दिया गया था, संपत्ति के अधिकार। चलिए इसके बाद अगला है कि मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई थी? मूल अधिकारों को सर्वप्रथम किस देश में संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई थी? क्या बनेगा? तो ऑप्शन बी, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए में सबसे पहले मूल अधिकारों को मान्यता प्रदान की गई। इसके बाद अगला प्रश्न है कि अंडमान निकोबार द्वीप में गद्दीदार चोटी यानी कि सैंडल पीक जो है वो कहाँ स्थित है? सैंडल पीक अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है, तो ये कहाँ पर पड़ता है? तो ये उत्तरी अंडमान में स्थित है। ऑप्शन सी को टिक करेंगे, उत्तरी अंडमान, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और मैंने बताया था कि अंडमान निकोबार को अलग कौन करता है? छोटा अंडमान कार निकोबार को कौन सा चैनल अलग करता है? तो 10 डिग्री चैनल, ये याद रखिएगा, 10 डिग्री चैनल अलग करता है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित नृत्यों में से कौन गरीबों की कथकली के नाम से जानी जाती है? कथकली का संबंध केरल से है, लेकिन गरीबों की कथकली के नाम से किसे जानते हैं ये बताइए। इसका नाम जवाहरलाल नेहरू ने दिया था, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ओटन थुल्लन। ठीक है, ओटन थुल्लन को गरीबों की कथकली के नाम से जानते हैं। Option B will be correct answer. अगला प्रश्न है कि सुलभ समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया? सुलभ समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया था? सही answer option D, Keshav Chandra Sen. ठीक है, केशव चंद्र सेन, ध्यान रखिएगा, कोलकाता से इसका प्रकाशन हुआ था और इसे 19वीं शताब्दी के बंगाल की पत्रकारिता का अग्रदूत के रूप में जाना जाता है। इसका प्रकाशन स्टार्ट हुआ था 1870 में, ठीक है, 1870 में। नेक्स्ट वन है कि निम्नलिखित में से कौन सी राष्ट्रपति की शक्ति नहीं है? राष्ट्रपति की शक्ति निम्नलिखित में से कौन नहीं है? तो ध्यान दीजिएगा, किसी सांस, किसी संसद सदस्य के दल बदल को रोकने का अंतिम निर्णय ये राष्ट्रपति का नहीं होता है। जैसे कि अगर लोकसभा में हो तो लोकसभा अध्यक्ष करता है, विधानसभा में तो विधानसभा अध्यक्ष करता है, तो राष्ट्रपति का ये अधिकार नहीं है। यहाँ पे सी को टिक करेंगे। दल बदल विरोधी कानून को 1985 में बावनवीं संविधान संशोधन के द्वारा इसको जोड़ा गया था, तो ये चीज़ याद रखेंगे।
इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमिलित नहीं है। तो बताइए यहाँ पे कौन सही तरीके से मैच नहीं करता है। देखिए गड़जट पर्वत जो है उड़ीसा, महादेव पर्वतमाला मध्य प्रदेश, मिकिर असम, लेकिन शिवराय जो पहाड़ी है ये गलत है, ये तमिलनाडु में होगा। शिवराय तमिलनाडु में होगा, ऑप्शन डी को टिक करेंगे जो कि गलत है। बताइए कि निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण रंग, रक्त का रंग लाल होता है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? हीमोग्लोबिन। ठीक है, हीमोग्लोबिन एक प्रकार का प्रोटीन ही होता है, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। अकबर ने किसको अमीर उल अमीर उल उमरा की उपाधि दी थी? अमीर उल उमरा की उपाधि दी थी किसे? तो right answer option B, Bhagwan Das को। ठीक है, भगवान दास को दिया गया था। मानसिंह उनका जो कि सेनापति था, बैरक खां उनके संरक्षक थे, इनको खाने खाना की उपाधि दी थी। और तानसेन इनके दरबार के नवरत्नों में से एक थे, जिनका नाम वास्तविक नाम रामतनु पांडे, और अकबर ने इनको कंठाभरण वाणी विलास प्रसन्न की उपाधि भी दी थी, ये चीज़ याद रखेंगे। अष्टदिग्गज निम्न में से किस राजा के संबंधित थे? अष्ट अष्टदिग्गज आठ महान कवियों के जो संगठन होता था, समूह था, उसी को अष्टदिग्गज कहा गया था कृष्णदेवराय के संबंध में। तो यहाँ पे डी बिल्कुल सही आंसर बन जाता है। ठीक है, डी करेक्ट होगा। सिकंदर ने जब भारत पर आक्रमण किया उस समय मगध का शासक कौन था? सिकंदर ने जब भारत पर आक्रमण किया उस समय मगध का शासक कौन था? तो उस वक्त मगध के शासक थे नंद। ठीक है, क्योंकि उस वक्त नंद वंश के जो शासक थे घनानंद थे जब सिकंदर ने आक्रमण किया था। अगला प्रश्न है कि दिव्य जीवन संघ के संस्थापक कौन थे? दिव्य जीवन संघ के संस्थापक कौन थे? तो राइट आंसर क्या बनेगा? Option C, Swami Shivanand. Swami Shivanand option C को टिक करेंगे। भारत में सूफीवाद के संस्थापक किसे माना जाता है? भारत में सूफीवाद के संस्थापक किसे माना जाता है? ऑप्शन सी को टिक करेंगे, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। और बिहार में कौन सा सिलसिला था? फिरदौसी। ठीक है, फिरदौसी, ये याद रखेंगे। मौर्यकालीन भारत में भूमि कर, जो कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत था, किस अधिकारी द्वारा एकत्रित किया जाता था? मौर्यकालीन भारत में भूमि कर, जो कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत हुआ करता था, किस अधिकारी के द्वारा एकत्रित किया जाता था? तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि सीताध्यक्ष। ठीक है, सीताध्यक्ष यहाँ पे बी को टिक करेंगे। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को किस वायसराय ने समाप्त किया था? तो देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग कई बार डिस्कस किए, तो इस प्रश्न का राइट आंसर फिलहाल मैं आपको नहीं बताने वाला हूँ। आप लोग कमेंट करके बताइए कि 29 का राइट आंसर क्या होना चाहिए। ठीक है, लेकिन थोड़ा सा मैं हिंट कर देता हूँ समाप्त किसने किया था। तो देखिए इनके संबंध में मैं कुछ जानकारी देता हूँ, आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा। सबसे पहले इन्होंने जो कि कह सकते हैं कि भारत में नियमित जो जनगणना होती है इन्होंने ही कराया था, ठीक है। और स्थानीय स्वशासन के जनक के रूप में इन्हीं को जाना जाता है और प्रथम कारखाना अधिनियम भी इन्हीं के समय में लागू हुआ था। तो तीन क्वेश्चंस मैंने आपको बता दिया, तो अब आप गेस करके बताइए कि राइट आंसर इनका क्या होना चाहिए। अगला प्रश्न है कि सह्याद्री जो बाघ अभ्यारण्य है किस राज्य में स्थित है? सह्याद्री बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र यहाँ पे करेक्ट होगा, ऑप्शन डी महाराष्ट्र। सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सबसे मुख्य लक्षण क्या है? सामुदायिक विकास कार्यक्रम 1952 में स्टार्ट किया गया था, ये पूछा जाता है, इसको याद रखिए। तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम का मुख्य लक्षण क्या था? जनता की भागीदारी, जनता की भागीदारी, ऑप्शन ए। नेक्स्ट वन की मराठी पाक्षिक बहिष्कृत भारत किसने आरंभ किया था? मतलब कि मराठी पत्रिका बहिष्कृत भारत को किसने आरंभ किया था? तो बहिष्कृत भारत को स्टार्ट किया गया था भीमराव अंबेडकर जी के द्वारा 1927 में, ठीक है, 1927 था। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है कि Visvesvaraya iron and steel limited कहाँ स्थित है? Visvesvaraya iron and steel limited कहाँ स्थित है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि भद्रावती, ठीक है, भद्रावती बेंगलोर से ये करीब आपका 250 किलोमीटर दूर पड़ता है भद्रावती, तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन बी करेक्ट है। अगला प्रश्न कि मंगोलिया की राजधानी और मुद्रा क्रमशः क्या है? मंगोलिया की राजधानी और मुद्रा क्रमशः क्या है? तो मंगोलिया की राजधानी होता है उलान बटोर और यहाँ की मुद्रा हो जाती है तुगरिक, ऑप्शन सी। कोठारी शिक्षा आयोग कब एक उच्च स्तरीय शिक्षा आयोग का गठन किया गया? तो बेटा बताइए कि कोठारी आयोग जो है, कोठारी शिक्षा आयोग का गठन कब किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1964, ठीक है, 1964, यहाँ पे सी बिल्कुल सही है। भारत सरकार का सबसे अधिक राजस्व अर्जित करने वाला एकमात्र स्रोत कौन सा है? भारत सरकार का सबसे अधिक राजस्व एकत्रित करने वाला जो एकमात्र स्रोत है वह कौन सा है? प्रत्यक्ष कर, ठीक है, प्रत्यक्ष कर। और अगर आपसे पूछे कि भारत सरकार को सर्वाधिक राजस्व प्राप्त किस कर से होता है, तो निगम कर से होता है, जो कि एक प्रकार का प्रत्यक्ष कर ही होता है। आयकर भी प्रत्यक्ष कर है, साथ साथ संपत्ति कर, उपहार कर, व्यय और ब्याज कर भी कह सकते हैं, इसी के अंतर्गत आता है। तो मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कर को बहुत ही अच्छे तरीके से याद कराने की कोशिश की है। अगर आप उस वीडियो को नहीं देंगे तो प्लेलिस्ट चेक करिए या फिर आप डायरेक्ट सर्च भी कर सकते हैं यूट्यूब पे, आपको मिल जाएगी हमारी वीडियो को, ठीक है। अगला प्रश्न है कि आर्थिक विकास के दृष्टिकोण से भारत की गिनती होती है, तो आर्थिक विकास के दृष्टिकोण से भारत जो है उसको वर्तमान में विकासशील राष्ट्र के रूप में जाना जाता है, विकासशील राष्ट्र के रूप में जानते हैं, तो यहाँ पे सी बिल्कुल सही होगा। महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहते हैं? तो ध्यान रखिएगा महाराष्ट्र के सुकरात के रूप में महादेव गोविंद रानाडे को जानते हैं, महादेव गोविंद रानाडे, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, 20 सितंबर 1932 को यरवदा जेल में महात्मा गांधी ने आमरण अनशन किसके विरोध में किया था? किसके विरोध में किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा रैमसे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट के विरोध में। यहाँ पे सी करेक्ट आंसर होगा, सांप्रदायिक पंचाट के विरोध में। निम्नलिखित में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाला उपग्रह नहीं है? निम्नलिखित में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाला उपग्रह नहीं है? तो ध्यान दीजिएगा, उपग्रह नहीं है, जैसे कि हमारे सौर मंडल में जो आठ ग्रह हैं उनमें से सिर्फ दो ही ऐसे ग्रह हैं, बुध और शुक्र, जिनका कोई भी अपना उपग्रह नहीं है। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बी बिल्कुल करेक्ट है। अगला प्रश्न कि शुक्र ग्रह के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए। तो बताइए शुक्र ग्रह के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही होगा, कौन सा कथन सही है? पहला पॉइंट कि पृथ्वी की बहन शुक्र ग्रह जो कि सूर्य से दूसरे ग्रह है, बिल्कुल सही है, दूरी के क्रम में सूर्य से दूसरा ग्रह है और ये सबसे गर्म ग्रह के रूप में भी जाना जाता है, याद रखेंगे। सौरमंडल का छठवां सबसे बड़ा ग्रह है, ये भी सही है, और ये आकार में करीब पृथ्वी जितना ही बड़ा माना गया है, मतलब पृथ्वी जितना ही बड़ा है। तो तीनों के तीनों पॉइंट्स यहाँ पे बिल्कुल सही है, इसलिए ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, डी करेक्ट है। दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? बताइए कि दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? तो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है 22 दिसंबर को, जबकि उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन 21 जून को होगा। तो ये कंडीशन उल्टा हो जाएगा, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। किस अधिनियम द्वारा नियंत्रण बोर्ड के सदस्यों तथा कर्मचारियों की वेतनादि को भारतीय राजस्व से देने की व्यवस्था की गई? भारतीय राजस्व से देने की व्यवस्था की गई थी किसके द्वारा? तो सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट के द्वारा, सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न कि मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम के संबंध में कौन सा कथन सही है? मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो देखिए मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम 1909 में लागू हुआ, और भारत सरकार अधिनियम 1909 को ही कहा जाता है मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम। तो मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक प्रतिनिधित्व का उपबंध किया गया, प्रांतीय विधान परिषदों की संख्या में वृद्धि की गई। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वायसराय की कार्यपालिका में परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य बनाए गए, ये नाम याद रखिएगा सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। तो तीनों के तीनों पॉइंट्स बिल्कुल सही है, तो उपरोक्त सभी कथन सही है, इसलिए ऑप्शन डी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न है कि अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था। अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का जो प्रावधान है वो शामिल किया गया था, तो ऑप्शन ए हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम 1935 में, भारत सरकार अधिनियम 1935 में। अगला प्रश्न है कि माइटोकॉन्ड्रिया किस में अनुपस्थित होता है? माइटोकॉन्ड्रिया किस में अनुपस्थित होता है?
माइटोकॉन्ड्रिया की खोज अल्टमैन ने की थी, लेकिन इसका नाम वेंडा ने रखा था। और ये जीवाणु में नहीं होता, यानी कि जीवाणुओं में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं उपस्थित होता। इसको सूत्रकणिका के नाम से भी जानते हैं। हाल ही में रणजी ट्रॉफी 2022 को किस प्रदेश ने अपने नाम किया? रणजी ट्रॉफी 2022 का खिताब किसने जीता? तो मध्य प्रदेश ने जीता है। राइट आंसर डी हो जाएगा, मध्य प्रदेश। हाल ही में किस राज्य ने वाहन निगरानी प्रणाली सुरक्षा मित्र परियोजना, वाहन निगरानी प्रणाली सुरक्षा मित्र परियोजना शुरू किया? सुरक्षा मित्र परियोजना को स्टार्ट किया गया किसके द्वारा? केरल के द्वारा। केरल यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। और केरल अपना O T T platform, O T T platform जारी करने वाला पहला राज्य बना है। पक्षी एटलस इसी को मिला है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हमने स्पीडी करंट अफेयर्स में डिस्कशन किया है, तो आप वहाँ से देखकर जान सकते हैं। ओसिनिक्स सिटी, ओसिनिक्स सिटी नामक एक तैरता हुआ शहर किस देश में स्थापित किया जा रहा है? दुनिया का पहला ऐसा देश बन चुका है जो कि एक तैरता हुआ शहर निर्मित कर रहा है, दक्षिण कोरिया। ठीक है, दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया ने 2026 तक कृत्रिम सूर्य बनाने की भी घोषणा की है, जैसे चीन हाल ही में बना चुका है। तो दक्षिण कोरिया ने भी घोषणा की है कि 2026 तक हम भी बनाएंगे। एनडीए राष्ट्रपति चुनाव की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू किस जनजाति से संबंधित है? तो किस जनजाति से संबंधित है? तो राइट आंसर हो जाएगा option D, Santhali, sorry C होगा, संथाली जनजाति से संबंध रखती हैं, सी बिल्कुल करेक्ट है। तो आशा करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.